बिहार BJP में चरम पर अंदरूनी कहल, मामला सुलझाने 21 दिनों के भीतर दूसरी बार पहुँच रहे jp nadda. नमस्कार, मैं संयुक्ता देशमुख और आप देख रहे हैं खबर 10tak। बिहार दौरे पर BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda एक बार फिर आ रहे हैं। इस बार वो किसी कार्यक्रम में भाग लेने से ज्यादा बिहार BJP नेताओं की क्लास लेंगे। अंदर की खबर ये है कि केंद्रीय नेतृत्व बिहार BJP के अंदर चल रहे सियासी खेल को लेकर नाराज है। पार्टी के अंदर चल रहे विवाद को लेकर केंद्रीय नेतृत्व डैमेज कंट्रोल के लिए नड्डा को भेजने जा रहे हैं। देखिए, बिहार BJP में जातिगत गुटबाजी शुरू से चरम पर रही है। बिहार BJP के नेता एक दूसरे की टांग खींचने में माहिर हैं। इसका सीधा फायदा nitish kumar उठाते हैं। सुशील मोदी के रहते बिहार BJP में ये सब थोड़ा कम था। सुशील मोदी सोच समझकर कदम उठाते थे, nitish kumar भी साथ होते थे। अब तो nitish kumar BJP के मंत्रियों को भाव नहीं देते। BJP के अंदर मैं श्रेष्ठ वाली प्रतियोगिता चलती है। पार्टी के अंदर नेताओं ने कई गुट बना रखे हैं। ये आज से नहीं, बहुत पहले से ऐसी स्थिति है। इस स्थिति को संभालने के लिए jp nadda को 21 दिनों के भीतर दूसरी बार पटना आना पड़ रहा है। एक और वरिष्ठ पत्रकार और राजनीति के जानकार सुनील पांडे कहते हैं कि बिहार विधानसभा चुनाव से पहले बिहार BJP में सब कुछ ठीक होना चाहिए। पार्टी इन दिनों अंदर की कलह से परेशान है। केंद्रीय नेतृत्व चाहता है और डॉक्टर दिलीप जायसवाल की छतरी के नीचे सभी नेता आ जाए, काम करे, बिहार विधानसभा चुनाव में विजय हासिल हो, गटबाजी पूरी तरह बंद हो। ध्यान रहे कि jp nadda 28 सितंबर को बिहार दौरे पर पहुँच रहे हैं। पार्टी से जुड़े सूत्रों की माने तो सम्राट चौधरी इन दिनों नाराज चल रहे हैं। एक साल के भीतर उन्हें अध्यक्ष पद छोड़ना पड़ा। BJP पद और एक व्यक्ति के सिद्धांत पर चलती है। दिलीप जायसवाल मंत्री भी है और अध्यक्ष भी है। सम्राट चौधरी को ये पच नहीं रहा है, इसलिए सम्राट काफी नाराज बताए जाते हैं। राजनीतिक जानकार मानते हैं कि कई नेता अपने अपने गुट तैयार करने में जुटे हैं। पार्टी के अंदर सब कुछ सही नहीं है। सूत्रों ने बताया कि डॉक्टर दिलीप जायसवाल के अध्यक्ष बनने के बाद भी प्रदेश कमेटी का गठन नहीं हुआ है। बताया जा रहा है कि दिलीप जायसवाल पर कई तरह के दबाव बनाए जा रहे हैं। दिलीप जायसवाल भी फूंक फूंक कर कदम रख रहे हैं। नड्डा के आने के बाद दिलीप जायसवाल कुछ एक्टिव होंगे। दिलीप जायसवाल पर पूरी प्रदेश कमेटी को नहीं बदलने का दबाव है। सम्राट गुट पूरी तरह हावी है। BJP की एक परेशानी ये भी है कि यहाँ पदों के दावेदार ज्यादा है। कई नेता खुद को उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री पद का दावेदार मानते हैं, जिसमें सम्राट चौधरी, नित्यानंद राय और विजय कुमार सिन्हा का नाम शामिल है। नंदकिशोर यादव का नाम भी चर्चा में रहता है। संजय जायसवाल और मंगल पांडे भी पदों की दावेदारी के लिए जाने जाते हैं, ऐसा BJP के जुड़े सूत्रों का मानना है। सूत्र बताते हैं कि कलह का यही कारण है। jp nadda bihar पहुंचने के बाद BJP सदस्यता अभियान का जायजा लेंगे। उसके अलावा jp nadda का ये 21 दिनों के भीतर दूसरा दौरा है। nitish kumar भी BJP के मंत्रियों की तरहीज नहीं दे रहे हैं, ये शिकायत मंत्रियों की है। हालांकि एक जानकार मानते हैं कि नीतीश आरजेडी के साथ भी ऐसे ही थे, वे उनके कोटे के मंत्रियों को हल्के में लेते रहते हैं। बिहार में विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज है। पीके उधर सक्रिय हो गए हैं, तेजस्वी यादव यात्रा कर रहे हैं। सरकार को स्मार्ट मीटर और जमीन सर्वे के मुद्दे पर घेरा जा रहा है। एनडीए के सामने चुनौती है, गुटबाजी से पार्टी नहीं उबरेगी तो विधानसभा चुनाव में परफॉर्मेंस नहीं कर पाएगी। jp nadda यही सुनिश्चित करने आ रहे हैं कि पार्टी एकजुट रहे और विधानसभा चुनाव में विजय श्री का टीका BJP के माथे लगे। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल खबर 10tak को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। नमस्कार।